नमस्ते, मैं हूँ श्रीमती Laxmipriya Behera, आचार्य सरस्वती sishu vidya mandira pipili, हिंदी विषय का सहप्रांत विषय प्रमुख माध्यमिक विभाग। आज मैं दसवीं कक्षा के हिंदी क्लास को सबको स्वागत करती हूँ। बच्चे, पिछले क्लास में हम Madhur bhasan के पहला भाग पढ़े थे। इसमें लेखक का परिचय और विषय का कुछ भाग समझे थे। आज हम दूसरा भाग पढ़ेंगे। इससे पहले मैं आपको कुछ प्रश्न पूछना चाहती हूँ। अभी बताओ, Madhur bhasan विषय का लेखक कौन है? लेखक गुलाब राय। आगरा विश्वविद्यालय ने उन्हें कौन सी उपाधि से विभूषित किया था? उत्तर है डी लिट की उपाधि। चौथा प्रश्न है, मनुष्य की सामाजिकता किसके द्वारा कायम रहती है? उत्तर है, भाषा के द्वारा मनुष्य की सामाजिकता कायम रहती है। तीसरा प्रश्न है, भाषा द्वारा किसकी रक्षा होती है? उत्तर है, भाषा द्वारा हमारे ज्ञान और अनुभव की रक्षा होती है। बच्चे किताब निकालो, देखो पृष्ठा चालीस का अंतिम पैराग्राफ। एक ही बात को हम कर्णकटु शब्दों में कहते हैं और उसी को हम मधुर बना सकते हैं। बाणभट्ट जब मरने वाला था तो यह प्रश्न हुआ कि उसकी अधूरी कादम्बरी को कौन पूरा करेगा। उसने अपने दोनों लड़कों को बुलाया और उनसे पूछा कि सामने जो सूखा वृक्ष खड़ा है उसको तुम किस प्रकार अपनी भाषा में व्यक्त करोगे? बड़े लड़के ने कहा, शुष्कं काष्ठं तिष्ठत्यग्रे। दूसरे ने कहा, नीरस तरुवर विलसति पुरतः। बात एक ही थी, कहने में फर्क था। बाणभट्ट ने अपने छोटे लड़के को ही पुस्तक पूरी करने का भार सौंपा। यह तो रही साहित्य के शब्द संयोजन की बात। साधारण बोलचाल में भी बड़ा अंतर हो जाता है। भाव को प्रभावशाली भाषा में व्यक्त कर देना ही साहित्य है। जो मनुष्य किसी गलत फहमी को दूर कर रूठे हुए मित्र को मना लेता है, वह सच्चा साहित्यिक है।
वार्तालाप की शिष्टता मनुष्य को आदर का भाजन बनाती है और समाज से उसकी सफलता के लिए रास्ता साफ कर देती है। मनुष्य का समाज में जो प्रभाव पड़ता है, वह बहुत अंश में पोशाक और चाल ढाल पर निर्भर रहता है। किंतु बीस भरे कनक घटों की संसार में कमी नहीं है। यह प्रभाव ऊपरी होता है और पोशाक का मान जब तक भाषण से पुष्ट नहीं होता है, तब तक स्थायी नहीं होता। मधुर भाषी के लिए करनी और कथनी का साम्य आवश्यक है, किंतु कर्म के लिए वचन पहली सीढ़ी है। मधुर वचन ही विश्वास उत्पन्न कर भय और आतंक का परिमार्जन कर देते हैं। कटुभाषी लोगों से लोग हृदय खोलकर बात करने में डरते हैं। सामाजिक व्यवहार के लिए विचारों का आदान प्रदान आवश्यक है और भाषा की सार्थकता इसी में है कि वह दूसरों पर यथेष्ट प्रभाव डाल सके। जब बुरे वचन आदमी को रुष्ट कर सकते हैं तो मधुर वचन दूसरे को प्रसन्न भी कर सकते हैं। शब्दों का जादू बड़ा ज़बरदस्त होता है। मधुर वचनों के साथ यह भी आवश्यक है कि उनके पीछे टकसाली भाव भी हो, नहीं तो मुलमे के सिक्कों की भांति वे बेकार रहेंगे। हृदय की मलिनता और मधुर वचन का योग नहीं हो सकता है। वचन के अनुकूल जब कर्म भी होते हैं, तभी मनुष्य वंद्य बनता है। मन, वाणी और कर्म का सामंजस्य ही मनुष्य को श्रेष्ठता के पद पर पहुंचाता है। फिर भी वचनों का विशेष महत्व है, क्योंकि एक कटु वचन सारे किए धरे पर पानी फेर सकता है। यद्यपि यह ठीक है कि दुधारू गाय की दो लातें भी सहन की जाती हैं, फिर भी दूसरे के स्वाभिमान का हनन कर उसके साथ उपकार करना कोई महत्व नहीं रखता। वाणी की मधुरता के साथ विनयपूर्ण व्यवहार ही शिष्टाचार है। शिष्टाचार का अर्थ लोग दिखावा या तकल्लुफ़ करते हैं, लेकिन वास्तव में उसका अर्थ है सज्जनोचित व्यवहार। मधुर भाषण के साथ इसका भी मूल्य है। उनके द्वारा मनुष्य की शिक्षा दीक्षा और कुल की परंपरा और मर्यादा का परिचय मिलता है।
बच्चे, अभी देखेंगे कुछ कष्ट शब्द और इसका अर्थ। देखो, कादम्बरी, इसका मतलब बाणभट्ट द्वारा रचित प्रसिद्ध एक गद्य काव्य जो संस्कृत भाषा में लिखा गया है। शुष्कं काष्ठं तिष्ठत्यग्रे, इसका मतलब है आगे सूखी लकड़ी है। नीरस तरुवर विलसति पुरतः, इसका मतलब है आगे नीरस वृक्ष शोभा पा रहा है। गलत फहमी, इसका मतलब है भ्रम धारणा। चाल ढाल, इसका मतलब है आचार व्यवहार। जबरदस्त, इसका मतलब है जोरदार। टकसाली भाव, इसका मतलब है सच्ची भावना। मुलमे के सिक्कों, इसका मतलब है नकली मुद्रा। कटु, इसका मतलब है तिक्त। शिष्ट, इसका मतलब है भद्र। वार्तालाप, इसका मतलब है बातचीत। बीस भरे कनक घट, इसका मतलब है बाहर से आकर्षक मगर भीतर से हानिकारक। सफ़ेद बेस में काले दिल वाले। बच्चे विषय को समझेंगे। एक ही बात को हम कर्णकटु शब्द में बोल सकते हैं और इसे मधुर भी बना सकते हैं। बाणभट्ट जब मरने वाला था तो यह प्रश्न हुआ कि उसकी अधूरी कादम्बरी को कौन पूरा करेगा। बच्चे तुम जानते हो कादम्बरी किसने लिखा है? बाणभट्ट ने कादम्बरी लिखा है। जब बाणभट्ट अस्वस्थ हो गए तो वे अपने दोनों लड़कों को अपने पास बुलाया। बाणभट्ट अपने दोनों लड़कों को प्रश्न पूछा कि कौन अधूरी कादम्बरी को पूरा करेगा। सामने एक सूखा वृक्ष खड़ा था, उसको देखकर वे प्रश्न पूछे कि बताओ, अपने अपनी अपनी भाषा में व्यक्त करो, यह क्या है। बड़े लड़के ने कहा शुष्कं काष्ठं तिष्ठत्यग्रे। दूसरे ने कहा नीरस तरुवर विलसति पुरतः। तो दोनों की बात समझने के लिए एक है, अर्थ में कोई फर्क नहीं है, लेकिन ये बोलने में सिर्फ फर्क है, समझने में एक है। तो बाणभट्ट ने अपने छोटे लड़के को पुस्तक पूरी करने का भार सौंपा। तो ये बात है साहित्य के शब्द संयोजन की। साधारण बोलचाल में भी बड़ा अंतर हो जाता है। यदि भाव को प्रभावशाली भाषा में व्यक्त कर दिया जाए तो यह साहित्य हो जाता है। जो मनुष्य किसी गलत फहमी को दूर कर रूठे हुए मित्र को मना लेता है, वह सच्चा साहित्यिक है। वार्तालाप की शिष्टता मनुष्य को आदर भाजन बनाती है। जो ठीक ढंग से बातचीत कर सकता है, वह सबके पास आदर होता है। तो समाज में उसकी सफलता के लिए रास्ता साफ कर लेती है। मनुष्य का समाज में जो प्रभाव पड़ता है, वह बहुत अंश में पोशाक और चाल ढाल पर निर्भर रहता है। किंतु विष भरे कनक घटों की संसार में कमी नहीं है। मनुष्य का समाज में प्रभाव पड़ता है, वह बहुत सफल होता है अपने पोशाक और चाल ढाल के कारण। ये देखने के लिए अलग और अंदर में भी कुछ अलग होते हैं। जैसे विष भरे कनक घटों की बात कहा गया है। कनक घट जो सुवर्ण कलश है, इसके अंदर यदि विष भरे हुए तो बाहर ये कनक घट को देखकर आकृष्ट होना विपद है। तो विष भरे ये कनक घट सबके लिए विपद का कारण होता है। यह प्रभाव ऊपरी होता है। पोशाक का मान जब तक भाषण से पुष्ट होता है, तब तक स्थायी नहीं होता। इसका मतलब यह है, पोशाक पहनने वाले व्यक्ति को हम सही या गलत समझ नहीं सकेंगे। उसके बात के अनुसार काम सही होता है तो इससे ही मनुष्य को हम परख सकते हैं। मधुर भाषी के लिए करनी और कथनी दोनों की साम्य आवश्यक है। जो कहेगा वही करेगा तो यह लोक ही सच्चा मधुरभाषी हो सकता है। किंतु कर्म के लिए वचन पहली सीढ़ी है। मधुर वचन ही विश्वास उत्पन्न कर सकता है और आतंक का परिमार्जन कर देता है। कटुभाषी लोगों से लोग हृदय खोलकर बात करने में डरते हैं। सामाजिक व्यवहार के लिए विचारों का आदान प्रदान आवश्यक है और भाषा की सार्थकता इसी में है कि वह दूसरों पर यथेष्ट प्रभाव डाल सके। जब बुरे वचन आदमी को रुष्ट कर सकते हैं तो मधुर वचन दूसरे को प्रसन्न भी कर सकते हैं। शब्दों का जादू बड़ा ज़बरदस्त होता है। मधुर वचनों के साथ यह भी आवश्यक है कि उनके पीछे टकसाली भाव भी हो नहीं तो मूलमे के सिक्कों की भांति वे बेकार रहेंगे। तो मधुर वचनों के साथ ये सच्ची भावना रहना चाहिए। मन में सच्ची भावना रहने से ये मधुर वचनों का मूल्य रहता है, नहीं तो ये मूलमे के सिक्कों की भांति बेकार रह जाएँगे। मूलमे के सिक्के, इसका मतलब है नकली मुद्रा। नकली मुद्रा जैसा यह बन जाएगा जब मधुर वचनों के साथ सच्ची भावना नहीं रहेगा। हृदय की मलिनता और मधुर वचनों का योग नहीं हो सकता है। यदि हृदय में मलिन भाव है और वचन में मधुरता है तो ये भी संयोग नहीं हो सकता। वचन के अनुकूल जब कर्म भी होते हैं तभी मनुष्य वंद्य बनता है। तो इसे हमें यह शिक्षा मिलती है, वचन जैसा हो कर्म भी वैसा होना चाहिए। मन, वाणी और कर्म का सामंजस्य ही मनुष्य को श्रेष्ठता के पद पर पहुंचाता है। फिर भी वचनों का विशेष महत्व है, क्योंकि एक कटु वचन सब नष्ट कर सकता है। यद्यपि यह ठीक है कि दुधारू गाय की दो लातें भी सहन की जाती है, फिर भी दूसरे के स्वाभिमान का हनन कर उसके साथ उपकार करना कोई महत्व नहीं रखता। जिसके हृदय में हम दुख पहुंचाते हैं, इसकी भलाई करेंगे तो इसका कोई मूल्य नहीं रहता। वाणी की मधुरता के साथ विनयपूर्ण व्यवहार ही शिष्टाचार है। वाणी मधुर बोलेंगे और विनयपूर्ण व्यवहार करेंगे, यह ही शिष्टाचार माना जाएगा। शिष्टाचार का अर्थ लोग दिखावा या तकल्लुफ़ करते हैं। कोई लोग शिष्टाचार सिर्फ दिखाने के लिए करते हैं, ये ठीक नहीं है। लेकिन वास्तव में उसका अर्थ है सज्जनोचित व्यवहार। बच्चे किताब को अच्छी तरह पढ़ना, कक्षा कार्य और गृह कार्य को करके लाना। आज के लिए इतना।